दोस्तों, आज से कुछ दिनों पहले मैंने एक Singapore horror मूवी को देखा था जिसका नाम था bring back the dead. ये मूवी मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी क्योंकि इसका प्लॉट नॉर्मल होने के बाद भी हमें बहुत ज़्यादा एंटरटेन करता है। आईएमडीबी ने इस मूवी को 6.2 आउट ऑफ 10 की रेटिंग्स दी है और मेरे हिसाब से आप सभी लोग इस मूवी को देख सकते हो। ये मूवी इमोशनल होने के साथ ही काफ़ी ज़्यादा डरावनी भी है, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। आप लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम bring back the dead movie को समझते हुए इसके बारे में कुछ बातें करेंगे। और अब हम इसी के साथ चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी शुरू होती है और हम लोग कुछ पिक्चर्स के साथ जिया एन नाम की लड़की की स्टोरी को देख पाते हैं। जिया एन दावी नाम के लड़के से शादी कर लेती है और उसे पियानो बजाना बहुत अच्छा लगता है। कुछ टाइम बाद जिया एन और दावी को एक बेटा होता है जिसका नाम वो लोग रखते हैं जाओली। कुछ सालों बाद जाओली थोड़ा बड़ा हो जाता है और जिया एन उससे बहुत ज़्यादा प्यार करती है। अब एक दिन जिया एन पियानो बजा रही होती है कि तभी जाओली उसके पास आता है और उसे परेशान करने लगता है। जाओली उसे परेशान करके वहां से भागता है और जिया एन जाओली के पीछे भागती है, पर वो सीढ़ियों पे देखती है कि जाओली ने दीवार पे कलर पेंसिल चला रखी है। ये देखकर जिया एन जाओली को डांटने लगती है और वो उसकी पिटाई भी लगाती है। इस सीन में हम लोग घर की नौकरानी को भी देख पाते हैं जो इंग्लिश में बात करती है और उस नौकरानी की वजह से घर में सब लोगों को इंग्लिश बोलना आता था। अब रात के टाइम दावी काम से वापस घर आता है और जिया एन जाती है जाओली से माफ़ी मांगने के लिए। जाओली सोने से पहले अपनी मम्मी को कहानी सुनाने के लिए बोलता है और जिया एन जाओली को हैंसल और ग्रेटल की कहानी सुनाती है, पर जिया एन उस कहानी को पूरा ख़त्म नहीं कर पाती क्योंकि जाओली उससे सवाल जवाब करने लगता है। अगले दिन जाओली का बर्थडे होता है और उसके मम्मी पापा उसे एक पप्पी को गिफ्ट करते हैं जिसका नाम जाओली मोजार्ट रखता है। अब दावी ऑफिस की मीटिंग के लिए काम से चले जाता है और घर की नौकरानी जाओली के पार्टी के लिए सारी तैयारी करती है। उस टाइम पे जिया एन के सर में दर्द हो रहा था और वो सोने के लिए चली जाती है। कुछ देर में जाओली की बर्थडे पार्टी स्टार्ट हो जाती है और जिया एन भी उठ के तैयार होना स्टार्ट कर देती है। घर की नौकरानी को पार्टी में सब कुछ संभालना पड़ रहा था और तभी दावी का फ़ोन घर पे आता है। नौकरानी जाओली को दावी का फ़ोन पकड़ा देती है और जाओली अपने पापा से बात करते हुए मोजार्ट के साथ खेलने लगता है। अब जाओली दावी को हैप्पी बर्थडे सॉन्ग गाने के लिए बोलता है और दावी को अपने बेटे के लिए ऑफिस के अंदर ही गाना गाना पड़ता है। अब फ़ोन अचानक ही कट हो जाता है और जिया एन नीचे पार्टी में पहुंचती है।
जिया एन को पार्टी में कोई भी नहीं मिलता और फिर वो घर के बाहर जाती है। घर के बाहर सभी गेस्ट ने भीड़ लगा रखी थी और जब जिया एन वहाँ पे पहुँचती है तो उसे पता चलता है कि जाओली एक कार एक्सीडेंट में मारा गया है। यहाँ से सीन जाता है जाओली के फ्यूनरल पे, जहाँ पे दावी और जिया एन अपने बच्चे को गुड बाय बोलते हैं। जिया एन जाओली की मौत से बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाती है और वो काफ़ी दिनों तक कुछ भी काम नहीं करती। कुछ दिनों बाद मिसेस सीतो नाम की एक औरत जिया एन से मिलने आती है और वो जिया एन को घर पे संभालती है। हमें पता चलता है कि मिसेस सीतो बचपन में जाओली का ख्याल रखती थी और वो भी उससे काफ़ी ज़्यादा प्यार करती थी। मिसेस सीतो अब जिया एन को एक मीडियम के बारे में बताती है जो स्पिरिट से कांटेक्ट कर सकता है और क्योंकि जिया एन बहुत ज़्यादा डिप्रेस थी तो वो मिसेस सीतो को बोलती है उस मीडियम के पास चलने के लिए। अगले सीन में मिसेस सीतो जिया एन को लेके उस मीडियम के पास पहुंचती है जिसका नाम होता है मास्टर चैन। मास्टर चैन सबसे पहले जिया एन को दूसरा बच्चा करने के लिए बोलता है, पर हमें यहाँ पे पता चलता है कि जिया एन का वूम बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और डॉक्टर के हिसाब से अब जिया एन को कभी भी बेबी नहीं हो सकता। जिया एन मास्टर चैन से मदद मांगती है जाओली की आत्मा को वापस बुलाने के लिए और मास्टर चैन इस काम के लिए मान जाता है। अब अगले दिन दावी कुछ दिनों के लिए काम के सिलसिले में घर से बाहर चले जाता है और दावी के जाने के बाद जिया एन घर के लिविंग रूम में जियाओली की एक श्राइन बना देती है। अब रात के 10 बजे मास्टर चैन और उसका एक चमचा मिसेस सीतो के साथ जिया एन के घर पे पहुंचते हैं, जहां पे सबसे पहले मास्टर चैन जाओली की कब्र पे जाने की बात करता है। मिसेस सीतो उस टाइम पे जाओली की कब्र तक पहुंचने का एक नक्शा बनाती है और वो उस नक्शे को मास्टर चैन को दे देती है। अब मास्टर चैन और उसका चमचा जाओली की कब्र पे जाते हैं और दूसरी तरफ जिया एन और मिसेस सीतो जाओली की श्राइन पे कुछ मंत्र पढ़ना स्टार्ट करते हैं। कुछ देर बाद मास्टर चैन और उसका चमचा जाओली की कब्र पे पहुंच जाते हैं और वो दोनों जाओली की कब्र को खोदकर उसकी एक उंगली को काट लेते हैं। जाओली की उंगली को लेके वो दोनों वापस घर पहुंचते हैं और एक रिचुअल करना स्टार्ट करते हैं। अपने बेटे की कटी हुई उंगली देखकर जिया एन थोड़ी दुखी हो जाती है, बट वो हिम्मत नहीं हारती। कुछ ही देर में मास्टर चैन अपने रिचुअल को पूरा कर देता है और वो एंड में जिया एन को बोलता है कि हर रात उसे जाओली को फेवरेट खाना उसकी श्राइन पर आके खिलाना होगा और ऐसा करने से कुछ ही दिनों में जाओली की आत्मा घर में वापस आ जाएगी। अब अगले दिन की रात को जिया एन चिकन विंग्स को लेके जाओली की श्राइन पे जाती है और वहाँ पे उन्हें रख देती है और इसके बाद जिया एन जाके पियानो बजाने लगती है।
पियानो बजाते वक्त जाओली की स्पिरिट वहाँ पे आ जाती है और वो अपनी माँ को टच करती है। जाओली को देखकर जिया एन खुश होती है, पर वो तभी जाग जाती है, मतलब ये बस एक सपना था। अगले दिन दावी काम से वापस घर पे आ जाता है और वो जिया एन से पूछता है कि उसने लिविंग रूम में ताला क्यों लगा रखा है। इसके जवाब में जिया एन बोलती है कि वो एक ऐसी जगह है जहाँ पे वो रोने के लिए जाती है। और इस सीन में हम जिया एन और दावी के रिश्ते में एक खटास को भी देख पाते हैं। अब रात के टाइम फिर से जिया एन जाओली का फेवरेट खाना श्राइन पे लेके जाती है और जब वो वहाँ से जा रही होती है तभी उसे एक बॉल आकर टकराती है। उस बॉल को उठा के जिया एन वापस श्राइन पे जाती है, जहाँ पे उसे हैंसल एंड ग्रेटल वाली बुक खुली हुई मिलती है, जिसमें वही पेज खुला हुआ था जहाँ पे लास्ट टाइम कहानी अधूरी रह गई थी। अब लाइट्स फ्लिकर होने लगती है और जिया एन समझ जाती है कि जाओली वापस आ गया है और अब जिया एन जाओली को आगे की कहानी सुनाती है। अब घर में जिया एन को जाओली की प्रेजेंस फील होने लगती है और जाओली भी जिया एन के साथ काफ़ी ज़्यादा शरारतें करता है और जिया एन को काफ़ी ज़्यादा खुशी फील होने लगती है। कुछ दिनों बाद घर की नौकरानी को वापस अमेरिका जाना पड़ता है और उस रात को जिया एन ज़्यादा देर तक सो जाती है क्योंकि वो काम कर कर के थक गई थी। जिया एन रात को लेट उठती है और जब वो लिविंग रूम में जाती है तो उसे सारा सामान बिखरा हुआ मिलता है और जिया एन समझ जाती है कि जाओली गुस्से में है क्योंकि वो उसका खाना टाइम से नहीं लेके आई। अब अगले दिन आना नाम की एक नौकरानी को जिया एन हायर करती है, पर उसे खाना अच्छे से बनाना नहीं आता था। उस रात को दावी जिया एन को नए घर में शिफ्ट करने के लिए बोलता है, पर जिया एन इस बात पे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाती है और वो वहाँ से चली जाती है। अब परेशान होकर जिया एन पियानो बजाने लगती है और वो अपने बचपन को याद करती है। हमें पता चलता है कि जब जिया एन छोटी थी तो उसकी माँ ने फांसी लगा ली थी, जिसकी वजह से जिया एन की लाइफ काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट थी। अब पियानो बजाते वक्त जाओली की स्पिरिट बार बार पियानो को छेड़ने लगती है और गलत तरीके से बजाने लगती है, जिससे जिया एन को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। जिया एन जाओली पे चिल्लाने लगती है और तभी पियानो अपने आप बंद होता है और वो अपने आप खुलने लगता है। ऐसा कई बार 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 होता है, जिसकी वजह से जिया एन के हाथों पे बहुत गहरी चोट आ जाती है। अगले दिन जिया एन लिविंग रूम पे ताला लगा देती है और वो आना को भी उस कमरे में जाने से मना करती है। जिया एन को लगता है कि ज़रूर जाओली की आत्मा बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होगी और इसलिए उसने ऐसा किया। अब रात को जिया एन दावी को आना के कमरे से निकलता हुआ देखती है और उन दोनों के बीच में इस बात के ऊपर बहसबाजी हो जाती है। अगले दिन दावी जिया एन को बोलता है कि शायद उसे एक थेरेपिस्ट की ज़रूरत है और वो घर से काम के लिए निकल जाता है। दावी के घर से जाने के बाद जिया एन देखती है कि जाओली ने पूरे घर की दीवारों पे क्रेयॉन्स चला दिए हैं और उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है।
उस रात को जिया एन डिप्रेशन की दवाई लेके सो जाती है और नींद में उसे ऐसा लगता है जैसे दावी उसके साथ छेड़खानी कर रहा है। अब जब जिया एन दावी की तरफ देखती है तो वो बुरी तरह डर जाती है क्योंकि वो दावी नहीं, एक डिमोनिक स्पिरिट होती है। जिया एन तुरंत ही उस स्पिरिट को एक लैंप से मारने लगती है और वो वहां से भाग जाती है। और हम व्यूअर्स देखते हैं कि असलियत में जिया एन दावी पे ही हमला कर रही थी। अगली सुबह जिया एन सोकर उठती है और उसे अपनी जांघ पे पंजों के निशान दिखाई देते हैं। अब रात को जो भी जिया एन के साथ हुआ था वो सब कुछ आना के साथ भी हुआ था। आना की जांघ पे भी पंजों के निशान थे और जब जिया एन को ये सब पता चलता है तो उसे लगता है कि ये सब कुछ दावी का काम है। अब इसके बाद जिया एन सीधा दावी के ऑफिस में पहुंच जाती है और वो उससे लड़ने लगती है। दावी को जिया एन की ये बात बहुत ज़्यादा बुरी लगती है, पर वो जिया एन को समझाता है कि उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया। दूसरी तरफ हमें आना को दिखाते हैं जो मोजार्ट को खाना देती है और वहां से चली जाती है। आना के जाते ही कोई ईविल फोर्स मोजार्ट को पकड़ लेती है और जब आना वापस वहां पे पहुंचती है तो उसे हर जगह धुआं दिखाई देता है। आना देखती है कि किसी ने मोजार्ट को माइक्रोवेव में पका दिया है और ये देखकर वो बुरी तरह डर जाती है। इस बात के लिए आना को पुलिस पकड़ के ले जाती है, पर जिया एन जानती थी कि ये काम आना का नहीं है और इसलिए जिया एन बाद में आना को छुड़ा लाती है। अब जिया एन जाती है मिसेस सीतो से मिलने के लिए और वो उसे अपनी सारी सिचुएशन बता देती है। और अब जिया एन को लग रहा था कि जो आत्मा उसके घर में है वो जाओली की आत्मा नहीं है। इसके जवाब में मिसेस सीतो बोलती है कि उसे एक ऐसा रिचुअल आता है जिससे हम आत्मा की असली पहचान का पता लगा सकते हैं। अब मिसेस सीतो और जिया एन घर के बैकयार्ड में उस रिचुअल को करते हैं जिसमें मिसेस सीतो कुछ मंत्र पढ़ना स्टार्ट करती है। उस रिचुअल में जिया एन को मिसेस सीतो एक छोटा शीशा पकड़ा देती है और उसी शीशे के अंदर उस आत्मा की असली पहचान जिया एन को दिखने वाली थी। वो लोग उस रिचुअल में दो बार फेल हो जाते हैं, पर तीसरी बार में जिया एन के हाथ में जो शीशा था उसमें क्रैक आ जाता है और जिया एन को एक भयानक स्पिरिट शीशे के अंदर दिखाई देती है। जिया एन उस आत्मा को देखकर डर जाती है और वो मास्टर चैन को कांटेक्ट करती है, पर बदकिस्मती से मास्टर चैन शहर में नहीं था। मिसेस सी तो जिया एन को घर छोड़ने के लिए बोलती है, पर जिया एन मना कर देती है। इसके बाद जिया एन जाती है उस कब्रिस्तान में उस नक्शे को लेकर जो मिसेस सीतो ने बनाया था, क्योंकि जिया एन को लगता है कि शायद किसी गलत इंसान की आत्मा गलती से उसके घर में आ गई है। उस नक्शे को फॉलो करते हुए जिया एन एक अननोन कब्र तक पहुंचती है जो जाओली की कब्र के बिल्कुल बगल में थी, और इसका मतलब जिया एन का शक बिल्कुल सही था और उसके घर में किसी अनजान इंसान की आत्मा गलती से आ गई है। अब जिया एन उस कब्र के बारे में वहां के गार्ड से पूछती है और दूसरी तरफ हमें घर में आना को दिखाते हैं।
आना घर में नहाने जाती है, पर वो खौफनाक आत्मा अब आना को घूरने लगती है और आना भी थोड़ा अजीब सा फील करने लगती है। अब जो कब्रिस्तान का गार्ड होता है वो उस कब्र के बारे में कुछ भी जिया एन को नहीं बताता। इसके बाद जिया एन चुपके से उस गार्ड का फ़ोन चुरा लेती है और जिया एन को उसके फ़ोन के अंदर एक जाना पहचाना नंबर दिखाई देता है। जिया एन उस नंबर पे कॉल करती है और वो नंबर होता है मिसेस सीतो का, और इसका मतलब जिया एन के साथ जो भी हो रहा है उस सब के पीछे मिसेस सीतो है। और हम लोग इस सीन में मिसेस सीतो के घर में एक श्राइन को देख पाते हैं। सीन वापस आना पे जाता है, जिसे लिविंग रूम से कुछ आवाज़ें आने लगती हैं। आना रूम में जाके चेक करती है, जहाँ पे वो देखती है कि पियानो अपने आप बज रहा है। ये देखकर आना डर के भागती है, पर वो स्पिरिट आना पे हमला कर देती है, जिसकी वजह से आना सीढ़ियों से नीचे गिर जाती है। आना सीढ़ियों से गिरने के बाद घायल हो जाती है और तभी वो भयानक स्पिरिट अपने पंजे से आना को स्टैब कर देती है। सीन जाता है जिया एन पे, जो सच्चाई पता चलने के बाद जाती है मिसेस सीतो के घर। अब मिसेस सीतो जिया एन से माफी मांगते हुए सब कुछ सच सच बताने लगती है और हमें पता चलता है कि वो भयानक स्पिरिट असल में मिसेस सीतो के बेटे की है। अब मिसेस सीतो बताती है कि उसका बेटा पागल और साइको था, इतना कि उसे बेड़ियों में बांध के रखना पड़ता था। अब एक दिन मिसेस सीतो अपनी बहन के साथ बाहर गई हुई थी, पर जब वो अपनी बहन के साथ घर पे वापस लौटी थी तो वो दोनों देखती हैं कि मिसेस सीतो के बेटे ने मिसेस सीतो की बहन की बेटी को मार डाला है। उस हादसे के बाद गुस्से में मिसेस सीतो के पति ने अपने ही बेटे को मार डाला था और फिर उसने घर को छोड़ दिया था। अब क्योंकि मिसेस सीतो अपने बेटे से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी तो वो मास्टर चैन के पास मदद मांगने के लिए गई थी। पर मास्टर चैन ने मिसेस सीतो को बताया था कि उसका बेटा भटक गया है और उसे घर वापस आने के लिए रास्ता सिर्फ एक ऐसी आत्मा दिखा सकती है जो अभी-अभी मरी हो। और अब हम लोग समझ जाते हैं कि मिसेस सीतो ने जाओली की स्पिरिट का इस्तेमाल किया अपने बेटे को वापस बुलाने के लिए। अब जब ये बात जिया एन को पता चलती है तो वो तुरंत ही डरते हुए घर भागती है। घर पे पहुंच के जिया एन देखती है कि जमीन पे खून पड़ा हुआ है। वो खून जिया एन को सीढ़ियों के नीचे वाले क्लोजेट में ले जाता है, जहां पे छुपी हुई होती है आना, जिसे उस आत्मा ने बुरी तरह घायल कर रखा था। अब हिम्मत करके जिया एन जाती है लिविंग रूम में, जहां पे वो उस आत्मा को बोलती है कि ये घर उसका नहीं है और उसे अब अपने असली घर में चले जाना चाहिए। अब उसी टाइम पे वो भयानक आत्मा वहां पे आ जाती है और जिया एन के पेट में अपना पंजा आर पार कर देती है, जिसकी वजह से जिया एन बहुत ही ज़्यादा घायल हो जाती है। इसके बाद वो आत्मा जिया एन की एनर्जी को अपने अंदर खींचने लगती है, पर तभी वहां पे आ जाती है जाओली की आत्मा।
अब जाओली उस स्पिरिट को अपनी माँ से दूर कर देता है और जब वो स्पिरिट जाओली पे हमला करने वाली थी तभी वहाँ पे आ जाती है मिसेस सीतो। मिसेस सीतो अपने बेटे को तुरंत ही शांत करती है और उसे घर चलने के लिए बोलती है। अब वो आत्मा क्रॉल करते हुए जाती है और अपनी माँ के कंधे पे बैठ जाती है। मिसेस सीतो जिया एन से एक आखिरी बार माफ़ी मांगती है और वहाँ से अपने बेटे को लेके चली जाती है। अब जिया एन जमीन पे घायल पड़ी होती है और जाओली की आत्मा उसे बोलती है कि उसका बेटा उसके दिल में हमेशा जिंदा रहेगा। यहाँ पे जिया एन को एक विजन आता है जिसमें उसे पता चलता है कि असल में जितनी भी अच्छी एक्टिविटीज़ उसने आत्मा के साथ करी थी वो आत्मा असल में जाओली की ही थी और जाओली हमेशा से घर के अंदर ही था। अब जिया एन बेहोश हो जाती है और जाओली अपनी माँ को गुड बाय बोल के वहाँ से चले जाता है। कुछ देर बाद दावी वापस घर पे आ जाता है और वो जिया एन को ऑब्वियसली मरने से बचा लेता है। सीन जाता है कुछ दिन आगे जहाँ पे दावी और जिया एन जाते हैं जाओली की कब्र पे और अब फाइनली जिया एन अपने बेटे को अलविदा बोल देती है। मूवी के लास्ट सीन में हमें उस दिन को दिखाया जाता है जिस दिन जिया एन को पता चला था कि वो प्रेग्नेंट है और वो खुशी के मारे रोने लगती है और मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो ये थी explanation bring back the dead movie की और मुझे आशा है कि आप सभी को ये मूवी समझ आ गई होगी और मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके हमारा सपोर्ट ज़रूर करना। और अब मैं आप लोगों से मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।